नमस्कारम सद्गुरु। मैं सोने का सही तरीका जानना चाहता हूँ। कितनी देर और किस दिशा में सोना चाहिए? इसका क्या विज्ञान है?
Namaskaram, Viru.
नींद। नींद एक आराम की अवस्था है। ज़्यादातर इंसान नींद को आराम की सबसे गहरी अवस्था के रूप में जानते हैं, मगर ऐसा ज़रूरी नहीं है। ऐसी योगिक प्रक्रियाएँ हैं जिनमें आराम की कहीं अधिक गहरी अवस्था हासिल की जा सकती है, जिनमें मेटाबॉलिक एक्टिविटी को बहुत निचले स्तर तक ले जाया जाता है। मगर ज़्यादातर इंसानों के लिए नींद आराम की सबसे गहरी अवस्था होती है। आराम करते समय कोई एटीट्यूड मत अपनाइए। आराम की सबसे अच्छी अवस्था में आप तब होते हैं जब आप बेफिक्र होते हैं। तो जब नींद की बात आती है तो ये मत सोचिए कि किस आसन में और कैसे सोना है। पूरी तरह बेफिक्री की स्थिति में होना सोने का सबसे अच्छा तरीका है। मगर आप दिशा भी पूछ रहे हैं। जब दिशा की बात आती है तो उत्तरी ध्रुव की चुंबकीय शक्ति के कारण अगर आप उत्तर की ओर सिर करके सोएँगे उत्तरी गोलार्ध में
There is a tendency for…
तो आपके दिमाग पर दबाव पड़ता है। हम इसे अनुभव से जानते हैं, मगर इस बारे में स्टडी करके भी ये पाया गया है कि दिमाग की ओर खून का एक कुदरती प्रवाह होता है। अगर आप उत्तरी गोलार्ध में उत्तर की ओर सिर करके सोते हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि जब आपको एनीमिया होता है तो डॉक्टर आपको आयन की गोलियाँ देते हैं। तो अगर आपके खून में उतना आयन है तो चुंबकीय शक्ति कुदरती रूप से उसे खींचेगी और साथ ही पृथ्वी का घूमना भी उस पर असर डालता है।
So it's best, especially the older people,
तो बेहतर होगा कि खास तौर पर बुज़ुर्ग अपना सिर उत्तर की ओर करके न सोएँ, क्योंकि उससे दबाव बनता है। बुज़ुर्गों में ये ज़रूरत से अधिक दबाव हेमरेज की वजह भी बन सकता है। सबसे बढ़कर इसके कारण अच्छी नींद नहीं आती। तो अच्छा होगा कि आप उत्तरी गोलार्ध में अपना सिर उत्तर की ओर करके न रखें। मगर वैसे नींद के लिए आपको कोई खास एटीट्यूड अपनाने की ज़रूरत नहीं है। नींद पूरी बेफिक्री में होनी चाहिए। यही आराम की अवस्था में होने का सबसे अच्छा तरीका है। सिर्फ़ नींद के दौरान ही नहीं, अगर आप कुछ करते हुए भी बेफिक्री की स्थिति में हैं तो आप पाएँगे कि आपके काम ही आपको आराम पहुंचाएँगे और नींद की ज़रूरत काफ़ी कम हो जाएगी। इसका कोई प्रिस्क्रिप्शन नहीं है कि आपको कितनी देर सोना चाहिए। शरीर को तय करने दीजिए कि आपको कितनी देर सोना है। यह सबसे अच्छा तरीका है। लेकिन अगर आप अपने भोजन, अपने मनोभाव और अपनी भावनाओं का सही ध्यान रखते हैं तो आप देखेंगे कि नींद का कोटा काफ़ी कम हो जाएगा।
if you bring yogic practices,
अगर आप योगाभ्यास करें तो आप नींद का कोटा और भी कम कर सकते हैं, ताकि आपके पास जीने के लिए अधिक समय हो।